धर्म गलानी कुषने की हमने ही किये, तो धर्म गलानी को दूर भी हम ही करेंगे। पर मात्मा हमारा इसमें सहयोगी बन करकर इस धर्ति पर आया हुआ है। और ये प्रजा पिता ब्रह्मा पुमारी संस्था इस कार्य के लिए सबसे अंगे बढ़ करके आइए। हम अभी तक 3000 संस्थाइं हैं विश्व में लेकिन सबसे जादा धर्म गलानी की चिंता किसी संस्था को है सबसे जादा भारत को स्वर्ग बनाने की चिंता किसी संस्था को है तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी शुरी विश्व विद्याला को है अभी तक हम तमाम सोशल मीडियों में धर्मों के व्याख्यानों को लोगों के सुनते हैं लेकिन सब अपने अपने संस्था का प्रचार करते हैं लेकिन मात्र एक यही संस्था है जिसको सब का दुख, सब का दर्द, सब की पीड़ा सबसे ज़्यादा होती है क्योंकि संस्था का संचालन कोई मनुष्य नहीं कर रहा स्वयम परमपिता परमात्मा शिव जिसे कहें राम कहें वही संस्था को चला रहा है यहां हम सब उसके निमित्य कारे कर रहें क्योंकि वो अद्रिस्य है दिखाई नहीं देता इसलिए उनके निमित में प्रजा पिता ब्रह्मा बाबा दादा लेख राच उनके सार्थी हैं उनको भी हमारा सत्सत नमन जिन्होंने अपना संपूर्ण समर्पन कर दिया अब वो समय नजदीक है कि धर्म की गलानी हुई है तो अधर्म का बिनास करने के लिए स्वयम धर्म क वाहक स्वयम परमात्मा इस धर्ती पर आवतरीत हो चुका है रामचरित मानस में एक छोटा सा चौपाई गोश्वामी तुलसीदाजी ने कहा है कि जब जब हो ही धर्म के हानी बाढ़े ही अशूर अधम भीमानी तब तब लगी प्रेभू मनुज सरीरा प्रभू ने मनुज का सरीर लिया हूँ मनुज का उना है स्वयम प्रजापिता ब्रह्मा जिसका आधार ले करके स्वयम गीता ग्यान दे करके इस धर्ती को पावन बनाने का कार्य लगभग लगभग पूरा कर चुका है परदा खोलने की बारी है अब वो जल्द ही वो चाहे ना हो ऊसरीर कराने आया है वो हमसे कारड़ करा ही लेगा उससे बड़ा शर्वसक्तिमान कोई नहीं इसलिए हमारी भलाई इसी में हैं कि हम सब एक हो करके उसके कार्य में सहयोगी बन जाएं ताकि हमें भी कुछ मिन जाएगा Om Shanti Om Shanti Om Shanti